क्लास 12 के लिए मैंने फॉर्स चैप्टर लिया है ऐल्फबेटिक फॉन पर मैंने अभी आपको समझाया है एक्सेसाइस एबी सी तक अब डी पे जाते हैं डी पे है फिलिंग प्लांक्स विद दो कॉंसोनेंस करती करना दिया है अब यह पिचर भी दिया है उसमें मैं आपको इसका फोटी करूंगी पिक्चर भी दिया है तरहां पर क्या लिखेंगे न, e, s, t, nest, nest का पिक्चर दिया है तो nest, अब second पर पिक्चर दिया है monkey का, okay, m, o, n, k, e, y, okay, इस तरह monkey का भी दिया होगा, elephant का भी picture दिया है, elephant का spellings लिख लेने का, okay, उसमें से vowels का दिया होगा, बाकी आपको अपने आप ही लिखना है, spellings ये vowels का दिया है, तो बाकी का dash आपको consonants करना है, तो कौनसा consonants आता है, इसमें L, P, H, L, T, okay, वो consonants आता है, अब भी draw किया हुआ है, picture, इसका कौनसा है, apple, तो ये ए लिखाओगा, और E लिखाओगा, यानि इसमें apple का spelling क्या है, A, W, P, L, E, apple, अब draw picture दिया हुआ, A, E, I, O, U, A, E, I, O, U को क्या पोलते है, फिफ्ट वाल में, अभी ऐसा दिया होगा, O, E, L, L, okay, इदर के लिखेंगे, vowels, इस सारा pictures दिया होगे, आप भी दिया हुआ है, दूसरा garden का picture है, तो क्या लिखेंगे, A, dash, dash, E, N, तो यानि गार्डन, ओके, अब seven पे कौन सा है, एक लड़का uniform पैन के कड़ा है, तो उसका ये दिया हुआ है, uniform, तो यहाँ पे consonants लिखना है, uniform, ओके, अभी eight में दिया है, school का picture दिया है, तो उसमें consonants, सिर्फ consonants सम्में लिखना है, vowels दिया हुआ है, ओके, तो है, C, H, O, D, I, तो L, अब nine वाला क्या है, Q का दिखाया है, तो सिर्फ यहाँ पे, Q, dash पे लिखना है, ओके, ये इतना आपको मैंने बता दिया है, अभी E वाला exercise से, write three words beginning with each of the letters below, अभी जो letters दिया है, उसके तीन-तीन words लिखने है, ओके, three-three words लिखने हैं वो letters के, अब पहला है, W है, दिया है, P दिया है, और R दिया है, डब्लिव से three, ये beginning three letter words का जो भी है, जो three words दिया है, उसका beginning letters लिखना है, अब W से कौन सा word बनता है, वाल, watch, फी कौन सा है, wool, wax, ओके, ये सब words बनते हैं, अब P से क्या बनते हैं, पॉड, पैन, पैरेट, पप्पी, पैटल, ये सब words बनते हैं, क्या मैं तरी लिखना है, मैंने सिर्फ आपको एक्जाम्पल में बता है, अब red पे क्या से कौन से words बनते हैं, red, red, rose, और raw, ने, r-o-w, raw, ओके, ये words बनते हैं, तो मैंने आज आप लोगों को alphabet fund पे consonants क्या है, vowels क्या है, alphabetical order अगर हमें करते हैं, तो dictionaries में भी, meanings में भी, हमें उसमें alphabetical order दिया है, और अगर telephone directors देखें, उसमें भी alphabetically order पे दिया है, ओके, वो भी आपको समझा दिया है, thank you,